हेलो फ्रेंड्स, apex computech के ऑनलाइन ट्यूटोरियल में आप लोगों का स्वागत है। मैं anand sir आज आपको बताने वाला हूं कि सीपीयू के अंदर लगने वाले हार्डवेयर पार्ट्स को आपस में कनेक्ट कैसे करते हैं। तो motherboard हो गया, harddisk हो गया, RAM हो गया, एसएमपीएस हो गया, microprocessor हो गया, इन सबों को आपस में कनेक्ट कैसे करते हैं, असेंबल कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाला है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन सबों को असेंबल करने के बाद से इसको कैबिनेट में कैसे रखते हैं और कैसे अपने सिस्टम को हम पूरी तरह से असेंबल करके और स्टार्ट करते हैं। तो ये वीडियो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और अगला वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये जो आपके सामने आप देख रहे हैं ये डेस्कटॉप का motherboard है और इस motherboard के ऊपर हमें इस जगह पे microprocessor को सेट करना है। तो इस जगह पे microprocessor चिप लगता है। ये आपका microprocessor चिप है। तो मैं आपको बता दूं कि मेरे पास अभी तीन microprocessor चिप है जो कि मैं यहाँ पर रख रहा हूँ एक एक करके। और क्या ये तीनों microprocessor चिप में से कोई भी microprocessor चिप इसके ऊपर लग सकता है क्या? तो बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है कि तीनों में से कोई भी microprocessor चिप इसके ऊपर लग सकता है, क्योंकि अगर आप इसकी बनावट को देखेंगे तो तीनों की बनावट अलग है। तो ये तीनों microprocessor मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ कि ये कौन-कौन से microprocessor हैं। तो चलिए इसको देखते हैं। इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये आपका है कोर टू ड्यू microprocessor है और इसकी स्पीड जो है वो 2.536 गीगाहर्ट्ज इसकी स्पीड है। तो ये core two duo microprocessor है और इसकी बनावट आप देखिए, इसकी बनावट आपकी कैसी है। इसकी बनावट कुछ ऐसी है। ये core two duo microprocessor है। अगर हम इस microprocessor की बात करें तो इस microprocessor को ध्यान से देखते हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा ये कोर आई थ्री और टू वन टू जीरो मतलब सेकेंड जनरेशन का microprocessor है और इसकी स्पीड है three point three zero gigahertz. तो ये core i three second generation का microprocessor और इसकी आप बनावट देखिए, यहाँ पे ये डॉट और यहाँ पे ये डॉट किस तरह से दिए हुए हैं। तो ये core i three second generation का microprocessor है। और ये जो मैं आपके सामने अभी दिखा रहा हूँ इसको देखते हैं तो यहाँ पर आप देखिए ये आई फाइव और डबल फोर फोर जीरो, तो ये आपका आई फाइव और फोर जनरेशन का microprocessor है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप किसी भी microprocessor को आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। आप जो microprocessor इसके ऊपर लगने लायक है आप उसी को लगा सकते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि ये बोर्ड कौन सा है। तो ये बोर्ड आप देखेंगे कि यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बोर्ड का ये नाम है जी फोर्टी वन और यहाँ पर देखिए डी डी आर थ्री। तो ये डी डी आर थ्री तो RAM के लिए हो गया और ये जी फोर्टी वन motherboard जो होता है ये इसमें आपका ये D D R three RAM slot आपका दिया हुआ है। मतलब ये जी फोर्टी वन motherboard के लिए आपका जो microprocessor होगा वो ये वाला है, और दूसरा कोई microprocessor अगर हम लगाने की कोशिश करेंगे तो वो इसके स्लॉट पे सही से नहीं बैठेगा। तो चलिए हम देखते हैं, मैं इसको ओपन करता हूं और ये बहुत डेंजरस पार्ट होता है microprocessor को लगाना, अपने आप में एक बहुत ही टफ काम है, क्योंकि अगर इसका ये जो पिन है इसमें ये जितने भी, भी पिन आपको देख रहे हैं, अगर इसमें से कोई भी पिन अगर आपका डैमेज हो गया तो ये पूरा का पूरा motherboard आपका बर्बाद हो जाता है। तो microprocessor बहुत ही ध्यान से लगाना पड़ता है जिससे कि इसके ऊपर का कोई भी पिन आपका डैमेज ना हो। तो अगर मैं इस microprocessor को लगाने की कोशिश करूंगा कोर आई थ्री के, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये जो कटिंग है, ये जो कटिंग आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये कटिंग, तो ये कटिंग के लिए यहाँ पर कोई जगह दिया हुआ नहीं है। इस जगह पे, इस motherboard पे इस कटिंग को यहाँ पे लगाने के लिए कोई जगह दिया हुआ नहीं है। तो अगर हम इसको यहाँ पर लगाएंगे तो ये सही से नहीं बैठेगा इसके ऊपर, और अगर ये नहीं बैठेगा तो फिर ये ऐसे ये लॉक भी नहीं होगा। तो इस वजह से जो इसके ऊपर microprocessor लग सकता है मैं उसी को लगाता हूँ। तो इस microprocessor को जो इसके ऊपर लगने के लिए बना है मैं इसको यहाँ लगाता हूँ और ये देखिए ये बहुत अच्छे से यहाँ पर फिट हो गया। और अब अगर मैं इसको लॉक करूँगा तो ये मेरा बहुत ही ईजिली ये लॉक भी हो गया। अब अगर मैं इन दोनों बाकी बचे microprocessor की बात करूं तो इसके लिए मैं आपको दूसरा motherboard दिखाता हूं। ये देखिए, ये जो motherboard है ये एक दूसरा motherboard है और आप इसके microprocessor के स्लॉट की, सीपीयू स्लॉट की जो बनावट देखेंगे वो इसके सीपीयू स्लॉट से बिल्कुल डिफरेंट था। आप ऊपर से भी इसकी बनावट देख सकते हैं, ये अलग है और ये अलग है। तो इसके ऊपर जो मेरा microprocessor चिप सेट होगा वो ये वाला microprocessor चिप है जो कि मेरा आई थ्री और सेकंड जनरेशन का है, वो इसके ऊपर सेट होगा। आई फाइव का इसके ऊपर सेट नहीं होगा। तो कहने का मतलब ये है कि microprocessor के अकॉर्डिंग motherboard की बनावट होती है और motherboard की बनावट microprocessor के अकॉर्डिंग होती है। तो इसके ऊपर मैं इसको लगाता हूँ और ये microprocessor इस पर लगने के लिए ही बना है और ये motherboard की डिज़ाइन इसी microprocessor के लिए है। तो ये मेरा बहुत ही इजी वे में यहाँ पर सेट हो जाता है।
इसको मैं अलग करता हूँ और ये तीसरे microprocessor के लिए मैं एक तीसरा motherboard आपके सामने लेकर आता हूँ। और ये तीसरा microprocessor कोर आई फाइव का फोर्थ जनरेशन इस माइक्रो इस motherboard पे लगने के लिए बना है। तो इसको मैं यहाँ पर आसानी से, ये देखिए ये सेट हो गया। थोड़ा सा भी इसमें मिस्टेक होगा तो पूरा motherboard ही ख़राब हो जाता है और ये यहाँ पर बहुत ही आसानी से सेट हो गया। तो कई बार दिमाग में आता है कि हमें अपना सिस्टम अपग्रेड करना है, microprocessor चेंज करना है, तो microprocessor का चेंज करना या सिस्टम को अपग्रेड करना ये बहुत हद तक आपके motherboard के बनावट पे भी डिपेंड करता है कि वो उस microprocessor को सपोर्ट करता है कि नहीं करता है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर कुछ RAM आपके सामने रखा हुआ है और इसमें मैं आपको वन वन करके दिखाता हूँ, वन बाई वन। आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर वन जी बी और डी डी आर टू लिखा हुआ है। तो one G B D D R two RAM है। मैं आपको एक दूसरा RAM दिखाता हूँ। इस RAM को देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है two G B P C three. ये पी सी थ्री का मतलब हो गया ये डी डी आर थ्री। तो कई जगह D D R three direct लिखा रहता है, कई जगह पी सी थ्री लिखा रहता है। तो ये आपका दो जी बी का D D R three RAM है। इसको मैंने यहाँ रखा। मैं इस RAM को आपको दिखाता हूँ। तो इस RAM में आप देखेंगे तो ये आपका D D R four RAM है और ये वाला RAM भी आपका डी डी आर थ्री होगा और ये फोर जी बी का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका फोर जी बी और पी सी थ्री मतलब ये D D R three RAM है। तो इसको मैं अलग कर देता हूँ और मैं आपको ये बताता हूँ कि ये डी डी आर टू है, ये डी डी आर थ्री है और ये आपका D D R four RAM है। अब ये D D R two, D D R three, D D R four लगाने के लिए आपके motherboard की बनावट भी वैसी होनी चाहिए जैसे microprocessor के लिए motherboard की बनावट है, उसी तरीके से इस RAM को लगाने के लिए भी motherboard की अपनी बनावट होती है। मतलब कि ये जो यहाँ पे जो आपको RAM लगाने के लिए जो स्लॉट बना हुआ है तो इस पर कौन सा RAM लगेगा उस हिसाब से हमें RAM यहाँ पर लगाना पड़ता है। जैसे कि अगर मैं इसके ऊपर D D R two RAM लगाने की कोशिश करूँ तो नहीं लगेगा और मैं डी डी आर फोर लगाने की कोशिश करूँ तो नहीं लगेगा। अगर मैं ये तीनों RAM को एक साथ रख दूँ, D D R two, D D R three और डी डी आर फोर को, तो आप देखेंगे इसमें जो कटिंग है, यहाँ पर ये जो कटिंग है, ये कटिंग इन तीनों की अलग-अलग है। ये देखिए, ये देखिए, यहाँ पर आप कटिंग पे ध्यान दीजिए। तो अगर आप इस कटिंग को देखेंगे तो ये तीनों की कटिंग बिल्कुल ही अलग-अलग जगह पर है। तो यहाँ पर भी आपको कटिंग लगने के लिए जो जगह होगी वो भी अलग-अलग जगह होगी। तो जैसा motherboard होगा, जिस तरह के RAM के लिए सपोर्टेबल होगा, वैसा कटिंग के लिए आपको यहाँ पर जगह मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ पर D D R two RAM लगाने की कोशिश करूँगा तो देखिए ये इसके लिए परफेक्ट नहीं है।
तो यहाँ पे जो RAM लगेगा वो आपका डी डी आर थ्री लगेगा। तो मैं D D R three RAM लगाता हूँ इसके ऊपर। ये देखिए, यहाँ पर D D R three RAM आसानी से लग चुका है। तो इस तरीके से RAM को लगाया जाता है और RAM को लगाने के बाद इस लॉक को, ये जो लॉक आप देख रहे हैं, इस लॉक से इसको लॉक कर दिया जाता है, जिससे कि ये RAM फिर ऐसे करने पे, उल्टा करने पे भी ये RAM आपका गिरे नहीं। तो इस तरीके से microprocessor लगाते हैं और इस तरीके से RAM यहाँ पर motherboard के ऊपर लगा दिया जाता है। अब मैं आपसे बात करता हूँ harddisk लगाने के लिए। तो ये harddisk है, इस harddisk को हम आसानी से इसके ऊपर लगा सकते हैं। कैसे? तो एक केबल की सहायता से। देखिए ये केबल है और इस केबल की सहायता से इस harddisk को इस motherboard से कनेक्ट किया जाता है। तो यहाँ पर आपको दिखेगा, ऐसा जगह आपको दिखेगा, यहाँ पर इस ये डेटा केबल है और इस डेटा केबल को यहाँ पर लगा दिया जाता है इस तरीके से। और दूसरा जो हिस्सा होता है ये हम अपने harddisk के इस जगह पर लगाते हैं। ये देखिए, ये सेट हो गया। तो इस तरीके से हम अपने motherboard से harddisk का कनेक्शन करते हैं, जिससे कि डेटा ट्रांसफ़र हो सके। अभी हमने microprocessor लगा दिया, RAM लगा दिया और harddisk लगा दिया। अब हम बात करते हैं एस एम पी एस लगाने की। तो ये जो एस एम पी एस है, इसी से आपके सिस्टम को पावर सप्लाई मिलता है। तो ये जो एस एम पी एस का ये जो कनेक्टर है, इस कनेक्टर को ही हमको motherboard में लगाना पड़ता है, जिससे कि motherboard को पावर सप्लाई मिले। तो वो देखिए यहाँ पर जगह दिया हुआ है लगाने के लिए, इस जगह पे हम इसको इस तरीके से लगा देते हैं। इसको थोड़ा दाबना पड़ता है और इस तरीके से हमने एस एम पी एस का ये 24 पिन का कनेक्टर यहाँ पर लगा दिया। तो एस एम पी एस का काम मैंने आपको इसके पहले वाले वीडियो में बता रखा है, पावर सप्लाई देना। तो ये motherboard के पूरे पार्ट को पावर सप्लाई देगा। साथ में एस एम पी एस के कुछ पार्ट का कनेक्शन और हमें करना पड़ेगा कुछ डिवाइस से, वो मैं अभी आपके सामने करके दिखाता हूँ। देखिए ये जो इसका, इसको बोलते हैं साटा पावर केबल, और ये harddisk को पावर सप्लाई देगा। तो एस एम पी एस का काम हर एक डिवाइस को पावर सप्लाई देना है, और ये यहाँ पर एस एम पी एस से आकर harddisk में ऐसे लग जाता है। तो इस तरीके से हम harddisk को पावर सप्लाई भी दे देंगे इसके माध्यम से, और इसके माध्यम से हम डेटा ट्रांसफ़र का काम करते हैं। इस एस एम पी एस का एक कनेक्टर और है जो कि यहाँ पर इस जगह पे लगता है, इस जगह पे इसको बोलते हैं RAM बूस्टर, और ये आपका इस तरीके से यहाँ पर ऐसे सेट हो जाता है।
तो एस एम पी एस से जनरली तीन जगह कनेक्शन देना रहता है, एक तो motherboard पे इस जगह पे, एक harddisk को, और तीसरा एक कनेक्शन आपका यहाँ पे होता है RAM बूस्टर पे। इस harddisk के कनेक्शन की जगह आपको एसएसडी का कनेक्शन करना हो तो सिंपली क्या करना है कि आपको इस कनेक्टर को हटा देना है जो कि एसएमपीएस से आया, और ये डेटा केबल को आपको हटा देना है, और इसकी जगह सिंपली आपको ये जो एसएसडी है इसको कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि harddisk की जगह ये आसानी से कनेक्ट हो गया, और ये देखिए पावर सप्लाई इस एसएसडी को आसानी से अब मिल जाएगा। तो आप चाहें तो harddisk की जगह एसएसडी का कनेक्शन इसमें कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एसएसडी और harddisk दोनों का कनेक्शन हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक दूसरा डेटा केबल आपको लेना होगा और ये दूसरा डेटा केबल लेकर आप motherboard में देखेंगे यहाँ पर और भी जगह दिया हुआ है, तो आप सिंपली यहाँ पर इसको कनेक्ट कर दीजिए और ये जो harddisk है इस harddisk को आप सप्लाई दे दीजिए, ये आपका डेटा ट्रांसफ़र का काम करेगा। तो आप देख सकते हैं कि एसएसडी का भी कनेक्शन यहाँ पर हो गया और harddisk का भी कनेक्शन यहाँ पर हो गया है। और अब एसएमपीएस से एक और ऐसा पावर सप्लाई लेकर, एक ऐसा पावर सप्लाई लेकर और हम harddisk को भी कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिए, तो एसएमपीएस से हमारे harddisk को भी पावर सप्लाई जाएगा और हमारे एसएसडी को भी पावर सप्लाई जाएगा, और दोनों का डेटा ट्रांसफ़र भी हमारे motherboard के जरिए इन दोनों केबल के माध्यम से, इस केबल के माध्यम से और इस केबल के माध्यम से ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो इस तरीके से हम अपने सिस्टम से एसएसडी को भी कनेक्ट कर सकते हैं और harddisk को भी आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये पूरा सेट हम लोग तैयार कर देते हैं और इसके ऊपर एक फ़ैन लगता है जो कि होता है सीपीयू फ़ैन। और उस फ़ैन का काम क्या होता है कि इसके microprocessor जब हीट होता है चलने की वजह से, तो इसको ठंडा रखने के लिए इसके ऊपर एक फ़ैन लगता है। वो फ़ैन इस microprocessor के हीट को बाहर फेंकता है और जिसकी वजह से आपका microprocessor ठंडा रहता है और कंटिन्यू चलता रहता है। तो इस प्रकार हमारा ये पूरा कनेक्शन तैयार हो जाता है और इस पूरे के पूरे कनेक्शन को हम लोग एक डब्बे के अंदर, जिसको कैबिनेट बोलते हैं, उस डब्बे के अंदर रख देते हैं, जिससे कि हमारा पूरा सीपीयू तैयार हो जाता है। मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने आपको जो बताया है वो आपके समझ में आ गया होगा। आप इसको प्रैक्टिस करके देखिएगा और कभी भी अगर आप assemble computer आपके पास है या आप खरीदते हैं तो आप इस तरीके से सारे hardware पार्ट्स के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए और उसको कैसे असेंबल वगैरह करते हैं इसके बारे में भी आपको कंप्लीट जानकारी मिल चुकी होगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।